UFC 280 में चार्ल्स ओलिवेरा को हराकर Islam Makhachev बन गए थे अनडिस्प्यूटेड लाइट वेट चैंपियन। लेकिन लाइट वेट चैंपियन बनते ही रिंग के अंदर से ही उन्होंने अपनी चाहत जो थी वो जाहिर कर दी कि मुझे अब pound for pound number one champion भी बनना है। तो यहां पर pound for pound number one champion बनने के लिए चार्ल्स ओलिवेरा को हराने के बाद Alexender Volkanovski को रिंग के अंदर ही कॉल आउट कर दिया हबीब और इस्लाम ने और कहा कि हम ऑस्ट्रेलिया में आकर तुम्हें हराने वाले हैं। लेकिन यहां पर Alexender Volkanovski को कम समझना घाटे का सौदा है, क्योंकि Alexender Volkanovski एक फेदरवेट में ऐसे चैंपियन हैं 145 के जिन्होंने एक भी हार का स्वाद UFC में नहीं चखा है, जबकि Islam Makhachev एक बार नॉकआउट UFC में हो चुके हैं। लेकिन Alexender Volkanovski का करियर UFC में बिना दाग के है। तो यहां पर आज की इस वीडियो को बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में मैं आपको लेकर आया हूं, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपसे वोल्कानोव्स्की के गेम प्लान की बात करूंगा, यानी कि हबीब के गेम प्लान का तोड़ कैसे निकालेगा Alexender Volkanovski और चैंप चैंप यानी कि फेदर वेट और लाइट वेट दोनों का चैंपियन Alexender Volkanovski कैसे बन सकता है, कैसे जीत सकता है Volkanovski, how Volkanovski can beat Islam Makhachev, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूं। हां, लेकिन मैं ये जरूर मानता हूं कि Alexender Volkanovski के लिए Islam Makhachev एक बैड मैचअप है, यानी इनकी जब फाइट होगी तो जीतने के ज्यादा चांसेस रहेंगे Islam Makhachev के। लेकिन यहां पर Alexender Volkanovski को आप काउंट आउट नहीं कर सकते कि ये जीत नहीं सकते। तो Alexender Volkanovski का पूरा का पूरा गेम प्लान क्या होगा आज मैं इस वीडियो में आपसे डिस्कस करूंगा। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो जल्दी से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले यहां पर हम Alexender Volkanovski के करियर की तरफ नजर डालते हैं। उनकी एज देखिए चौंतीस साल है सिर्फ। यहां पर इनकी एज चौंतीस साल है, विन 25 लॉस एक, यानी कि लॉस एक बार हुई है और वो UFC से बाहर हुई है। UFC के अंदर एक भी बार ये हारे नहीं है, अपने करियर में UFC में अनडिफीटेड हैं। जो एक लॉस हुई है वो भी नॉकआउट से हुई है, सबमिशन से और डिसीजन से नहीं हारे। इनकी विन की तरफ अगर देखें तो यहां पर 12 विन नॉकआउट से, 3 सबमिशन से और 10 डिसीजन से, यानी तीनों तरीके से ये खतरनाक है, नॉकआउट में भी, सबमिशन में भी और डिसीजन में भी। अब Islam Makhachev की तरफ हम देखें तो Islam Makhachev का करियर भी लगभग सेम है, 23 विन है और यहां पर एक लॉस है। 31 साल के मखाचेव है, तो एज ग्रुप ज्यादा बड़ा नहीं है, यानी कि 3 साल का फर्क है, कोई मायने नहीं रखता। यहां पर इनकी भी लॉस नॉकआउट से है, सबमिशन से और डिसीजन से Islam Makhachev भी एक बार नहीं हारे हैं। और यहां पर चार नॉकआउट विन, ग्यारह सबमिशन विन और आठ डिसीजन विन। यहां पर फर्क क्या निकलकर सामने आया? फर्क यह निकलकर सामने आया कि Islam Makhachev और Volkanovski बेशक एक एक बार हारे हैं नॉकआउट से, लेकिन उनके जीतने का तरीका अलग है। यानी कि जो जीत की तरफ रास्ता वो निकलता है उनका, दोनों का अलग अलग रास्ता निकलता है। Islam Makhachev को हराने के लिए Alexender Volkanovski को सबसे पहले खतरे पहचानने होंगे। डेंजर किन किन चीजों का है? तीन चीजों का डेंजर है। पहला डेंजर है यहां पर क्लिंच का। क्लिंच का मतलब क्या होता है? क्लिंच का मतलब होता है जब एक फाइटर दूसरे फाइटर को होल्ड करे, नीचे गिराने की कोशिश करे, तो पहला डेंजर होगा क्लिंच का, क्योंकि क्लिंच के अंदर Islam Makhachev की जो नीज होंगी वो खतरा पैदा करेंगी, क्योंकि यहां पर हबीब पहले ही कह चुका है कि क्लिंच गेम के अंदर Islam Makhachev खत्म कर देगा Volkanovski को, तो Volkanovski को क्लिंच से बचना होगा। दूसरा है रेसलिंग और तीसरा है grappling. Grappling, clinch, wrestling, grappling, इन तीन चीजों को अवॉइड करना पड़ेगा। इन तीन चीजों को अगर अवॉइड करता है Alexender Volkanovski तो डिसीजन विन भी मिल सकती है या नॉकआउट भी मिल सकता है। तो प्लान ए और प्लान बी दोनों के साथ जाना होगा। प्लान ए ये हो कि नॉकआउट करने की कोशिश करे, प्लान बी ये हो कि अगर नॉकआउट नहीं होता है तो डिसीजन की कोशिश करनी चाहिए Alexender Volkanovski को। अब इनके प्लस पॉइंट क्या है? Alexender Volkanovski के प्लस पॉइंट की अगर हम बात करें तो डिस्टेंस मैनेजमेंट, इन और आउट, यानी कि मान लीजिए डिस्टेंस मैनेजमेंट क्या होता है, मान लो यहां पर Alexender Volkanovski हूं मैं, तो जो डिस्टेंस मैनेजमेंट होता है वो करने में बहुत तगड़ा है यहां पर Alexender Volkanovski। और Alexender Volkanovski की जो फुट मूवमेंट है वो एकदम से अंदर और एकदम से बाहर है, यानी कि पंच किया इन, एकदम से बाहर। तो यहां पर क्या होगा, distance management, in and out जो मूवमेंट है वो Alexender Volkanovski की बहुत मस्त है। तो जब शुरुआती राउंड हो पहला और दूसरा, तो फुटवर्क करना पड़ेगा, इन एंड आउट की मूवमेंट के साथ पंचिंग करनी पड़ेगी, स्ट्राइकिंग करनी पड़ेगी, यानी कि डिस्टेंस मैनेजमेंट और स्ट्राइकिंग, ये दो ऐसे पहलू हैं जहां पर Alexender Volkanovski निखरते हैं, तो इनका फायदा उठाना पड़ेगा। जब फाइट की शुरुआत हो तो मेक Islam Makhachev फ्रस्ट्रेटेड, यानी कोशिश करनी पड़ेगी कि Islam Makhachev को फ्रस्ट्रेट किया जाए। Islam Makhachev को फ्रस्ट्रेट Charles Oliveira की तरह नहीं कर सकते कि खुद जाकर ग्रैपलिंग और क्लिंचिंग सिचुएशन में भिड़ जाओ जो है Islam Makhachev से और यह प्रूव करने की कोशिश करो कि मैं क्लिंचिंग में, रेसलिंग में बेटर हूं। नहीं, Islam Makhachev के खिलाफ यह गलती नहीं करनी पड़ेगी। Islam Makhachev को फ्रस्ट्रेट करना पड़ेगा, यानी कि उनको मेहनत करवाओ शुरू के और दूसरे राउंड में, शुरू के दो राउंडों में, कि वो आपको टेक डाउन करने की कोशिश करें। आप बलि का बकरा बन के उनके सामने ना जाएं कि लो मुझे टेक डाउन करो, जाकर क्लिंच कर लिया और फिर टेक डाउन कर दिया। नहीं, यहां पर Islam Makhachev को फ्रस्ट्रेट करो। फ्रस्ट्रेट करने से क्या होगा? Shoot for urgent take down, यानी कि Islam Makhachev अर्जेंट हो जाएंगे कि मैं टेक डाउन जैसे तैसे करूं, और ऐसे सिचुएशन में इन एंड आउट मूवमेंट के साथ स्ट्राइकिंग से नॉकआउट किया जा सकता है Islam Makhachev को, क्योंकि अर्जेंट जो टेक डाउन होगा उसमें कई बार अपने आप को स्ट्रेच कर देता है Islam Makhachev. तो यहां पर पहली फाइट शुरू होते ही पहला पॉइंट ये है। दूसरा ये है कि जब ये टाइम मिला हुआ है इसमें अपने आप को थोड़ा सा बल्क अप करें, क्योंकि 155 में आप Islam Makhachev को और Alexender Volkanovski को आमने सामने खड़ा करके देखोगे, देखिए यहां पर आमने सामने खड़े हैं ये, यहां पर Alexender Volkanovski को तुम ध्यान से देखो तो Islam Makhachev के सामने काफी छोटे और साइज में कम दिखाई दे रहे हैं, लेकिन Alexender Volkanovski को थोड़ा सा बल्क अप करना पड़ेगा और वो कर भी रहे हैं। उसके साथ अपनी स्ट्रेंथ और कंडीशनिंग के ऊपर भी जोर देना पड़ेगा। मान लीजिए Islam Makhachev को नॉकआउट नहीं कर पाया, प्लान ए नहीं चला, तो प्लान बी यूज में लाना पड़ेगा, यानी कि अपनी स्ट्रेंथ और कंडीशनिंग से, स्टेमिना से पांच राउंड उन्हें वॉर करनी पड़ेगी, पांच राउंड वॉर करनी पड़ेगी। और उन पांच राउंड में अगर Islam Makhachev को नॉकआउट नहीं कर पाते हैं तो कैसी स्ट्राइकिंग होनी चाहिए। पहले बात तो होगी कि पांच राउंड में अगर आपको लगता है कि मुझे डिसीजन से जीतना है तो Islam Makhachev के खिलाफ डिसीजन से जीतना नामुमकिन है, लेकिन इसको मुमकिन किया जा सकता है क्लिंचिंग को अवॉइड करके, क्योंकि अगर आप खुद क्लिंच नहीं करोगे और दूसरे को फ्रस्ट्रेट कर दोगे तो वो क्या करेगा, टेक डाउन की कोशिश करेगा, फेल, तो ऐसे में नॉकआउट किया जा सकता है। यहां पर स्टॉप टेक डाउन अर्ली, यानी कि राउंड की शुरुआत में अगर टेक डाउन की कोशिश हो तो दो तीन टेक डाउन रोकने पड़ेंगे, क्योंकि जब दो तीन टेक डाउन रुक जाते हैं तो जो प्लेयर होता है उसको लेवल चेंज करने में दिक्कत आती है। लेवल चेंज करने का मतलब है ग्राउंड में ले जाना, लेवल चेंज, पहले स्ट्राइकिंग कोई कर रहा है तो उसको ग्राउंड में ले जाने को लेवल चेंज कहते हैं। तो लेवल चेंज करने में दिक्कत खड़ी करो इस्लाम के सामने, और इस्लाम के सामने ट्राई टू विन राउंड्स, यानी कि शुरुआत से ही, पहले राउंड से ही ज्यादा से ज्यादा राउंड जीतने की कोशिश करो, क्योंकि यहां पर Islam Makhachev का फाइटिंग स्टाइल ऐसा है कि Islam Makhachev को अगर फिनिश नहीं मिलती है तो Islam Makhachev भी डिसीजन की तरफ जाते हैं। तो अगर Alexender Volkanovski समहाउ नहीं पॉसिबल होते नॉकआउट करने में तो राउंड्स को जीतने की कोशिश करनी पड़ेगी यहां पर। तो avoid clinching, wrestling and grappling and implement your own game plan on striking, यानी कि स्ट्राइकिंग का अपना गेम प्लान इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। इन एंड आउट मूवमेंट के साथ जो है राउंड्स जीतने पड़ेंगे। जैसे इजराइल Adesanya और एलेक्स फरेरा का आपने फाइट देखी होगी, तो वहां पर जिस तरीके से इजराइल Adesanya राउंड जीत जीत रहे थे, सिक्योर कर रहे थे अपने लिए कि चलो फिनिश ना भी हो तो जब डिसीजन आए तो मैक्सिमम राउंड, कम से कम तीन राउंड तो ऐसे हों जो मैं जीत चुका हूं। तो यहां पर Alexender Volkanovski के पास प्लान सी भी हो सकता है कि तीन राउंड जैसे तैसे जीतने की कोशिश करें और दो राउंड में वो सर्वाइविंग गेम भी खेल सकते हैं। तो यहां पर हमें ये कंप्लीट फाइट देखने को मिलेगी क्योंकि दोनों फाइटर्स जो हैं अपनी करियर के पीक पे हैं। चैंपियन वर्सेस चैंपियन का मैच है। पांच से दस साल में कभी कोई ये मैच हमें चैंपियन वर्सेस चैंपियन देखने को मिलता है, लेकिन ये साल काफी लकी था क्योंकि इसमें हमने यान ब्लाहोविच और इजराइल अडेसानिया का चैंपियन वर्सेस चैंपियन देखा। लेकिन अब ये जो मैच होगा UFC 284 में पर्थ में, ये चैंप वर्सेस चैंप की हिस्ट्री में one of the best, one of the toughest and neck to neck competitive match होगा, क्योंकि both the fighters are very highly skilled and their skills are so polished that कोई भी जीत सकता है। अब आप मुझे बताओ कि Alexender Volkanovski को अगर जीतना है तो मेरी कही गई बातें को मानना पड़ेगा या नहीं, और आपके पास क्या प्लान है कि Alexender Volkanovski कैसे Islam Makhachev को हरा सकता है। लेकिन मेरा फाइनल टेक यह है कि यह फाइट जो है यह बैड मैचअप है, इसमें Islam Makhachev जीतेगा, लेकिन ऐसा भी हम नहीं कह सकते कि Alexender Volkanovski जीत नहीं सकते। आपके हिसाब से Alexender Volkanovski कैसे जीतेगा, कैसे चांस है, नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, क्योंकि जो आपके कमेंट्स होते हैं वो नॉलेज से भरे हुए होते हैं और आपसे ज्यादा नॉलेज वाला बंदा कौन है, कोई नहीं है। तो जल्दी से कमेंट करें और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब चैनल को नहीं किया है तो कर लीजिए। Take care.